आइए प्रार्थना करते हैं और परमेश्वर के वचनों की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रभु ने जो बातें आज के लिए हमारे जीवनों को आशीषित करने के लिए रखी है उसकी ओर हमारे ध्यान को केंद्रित करते हैं और पवित्र आत्मा की सहायता मांगते हैं, पवित्र आत्मा का अभिषेक मांगते हैं, परमेश्वर का सामर्थ मांगते हैं, क्योंकि प्रभु की बातें स्वर्गीय बातें हैं जो ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग उसको समझने के लिए असफल रह पाती है। कई बार हम इसको हमारे दिमाग से समझने का प्रयास करते हैं पर निष्फल रह जाते हैं और जो प्रभु का मैसेज जो होता है हमारे लिए हम वो मिस कर जाते हैं। तो आइए हम प्रार्थना करते हैं, पवित्र आत्मा से सहायता मांगेंगे। हर एक जन प्रभु से कहे, पवित्र आत्मा आप मेरे साथ व्यवहार कीजिए। हर एक जन अपने घरों में अपनी आवाज को उठाकर भी कह सकते हैं और शांत मन से भी कह सकते हैं, पर कहे प्यारो, ये बोलना बहुत जरूरी है प्रभु को कि परमेश्वर आप हमसे बातचीत करें, आप हमसे व्यवहार कीजिए प्रभु। We need your voice, हमें आपकी आवाज की जरूरत है। अदरवाइज हम कहीं पर स्टक हो जाएंगे, स्टिक हो जाएंगे, आगे नहीं बढ़ पाएंगे। पवित्र परमेश्वर आपके वचनों को आप हमारे बीच में रखिए प्रभु। हमारे मन को, हमारे कान को आप खोलिए प्रभु, ताकि आपके वचन हमारे मनों में, हमारे हृदयों में हम बसाने के लिए जो कुछ भी हमारे कानों से सुनते हैं उसको प्रभु हम बसा सके। जो आज आपने हमारे जीवनों के लिए रखा है वो बात आप हमारे सामने रखे परमेश्वर, ताकि हम और भी आपको प्रेम करते हुए आगे बढ़ सके। शैतान की हर युक्तियां यीशु मसीह के नाम से हम निष्फल घोषित करते हैं। यीशु के नाम में आपके वचनों में जो अभिषेक छुपा हुआ है वो आज हमारे हृदयों तक पहुंचे, ताकि हमारा हृदय तैयार हो पाए जो आप चाहते हो उसको करने के लिए, ताकि आपका राज्य हमारे बीच, हमारे जीवनों में, हमारे घरों में स्थापित हो सके और अगर स्थापित है तो बढ़ सके। प्रभु यीशु के नाम में हम प्रार्थना करते हैं, इसे कबूल कीजिए यीशु के नाम में, आमीन। प्यारो, बहुत महत्वपूर्ण बात है, यदि कहीं पर बाढ़ आई हो, यदि कोई जगह ऐसी हो जहां पर सुनामी आने वाली हो और बहुत सारे लोगों को वहां से स्थानांतरित करना अनिवार्य हो चुका हो सरकार के लिए, क्या करते हैं वहां पर? नहीं, आपने कई बार हम डिस्कवरी चैनल पर, नेशनल ज्योग्राफिक चैनल पर और ऐसी बातों में हम देखते हैं नहीं कि किसी को बचाने के लिए कोई हेलीकॉप्टर या तो जहाज वहां पर पहुंचता है। पर आपने शायद देखा होगा कि आपने कई बार देखा होगा कि जब भी बचाने के लिए हेलीकॉप्टर से या कहीं से जब रस्सी डाली जाती है, जो बचना चाहता है वो क्या करते हैं? इंतजाम तो लोग करते ही है, है ना, इंतजाम तो सरकार करती ही है बचाने का, पर बचने का प्रयास किसके हाथ में है? बचने का प्रयास किसके हाथों में होता है? जो बचना चाहता है उसके हाथों में। सो उसको क्या करना पड़ता है? जो रस्सी उसके लिए डाली गई होती है उसको उसको होल्ड करना पड़ता है, पकड़ना पड़ता है, है ना, थाम लेना पड़ता है। और जब वो थाम लेता है तब जब वो हेलीकॉप्टर या तो जो भी हो वो उसको ऊपर खींचने लगता है, तब वो उस खतरे वाली जगह से जो पूरी जोखिम से भरी हुई है, जहां पर उसकी जान जा सकती है, क्या होता है वहां? वो वहां से उठता है और वहां से उठाया जाता है और उसको सुरक्षित स्थान पर ले जाया जाता है। सो एक बात हमें, ये बात जब प्रभु के चरणों में बैठा था तो ये ये उदाहरण परमेश्वर ने अचानक मेरे ध्यान में लाए कि अगर हमें कुछ किसी बात को हमें बचना है किसी जोखिम से, तो हमें कुछ तो पकड़ना चाहिए, हमारे हाथों में कुछ होना चाहिए। पौलुस ने जब अपने जीवन की अंतिम यात्रा शुरू की थी, रोम की ओर वो जा रहा था, क्रीत से होकर उसको जाना था। जब वो जा रहा था उसको परमेश्वर ने कुछ बातें ध्यान में लाए थे और वो भविष्यवाणी, भविष्य की बातें उसने जहाज के जो कप्तान थे उसको बता दी थी कि भाई ऐसा है, हमारा ये जो सफर है बहुत ही क्लेश से होकर गुजरने वाला है। पर जहाज के कप्तान ने उसकी सुनी नहीं, उसको नजरअंदाज कर दिया था। पर प्रभु ने साफ बात बोली थी कि मैं एक को भी मरने नहीं दूंगा वहां पर। और पौलुस ने ये बातें परमेश्वर की ओर से सुनी थी।
देखिए, अनजाने खतरों से अगर कोई बचा सकता है इस संसार में, तो जो उन खतरों से जानकार होता है, जो आने वाले खतरों को बता सकता है, वो ही, उसी की आवाज हमें बचा सकती है। सो पौलुस को और उसके साथ में जो लोग उस जहाज में थे, करीब 276 जन थे उस बोट में, उस जहाज में। आप प्रेरितों का काम उसका 27वें अध्याय में पढ़ोगे, अभी निकालना नहीं, तो वहां पर लिखा है कि 276 लोग उस जहाज पर सवार थे। परमेश्वर ने जिम्मेदारी ली थी क्योंकि पौलुस उसमें था और उसके परमेश्वर ने उसको बताया था कि मैं बचाऊंगा। सो ये, ये प्रॉमिस, परमेश्वर की प्रॉमिस पर ध्यान करना ये बहुत आवश्यक बात है। हर एक विश्वासी के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण बात है कि bible पढ़े, bible को पूरा करने के लिए नहीं, है ना। bible हमें पूरा करने के लिए नहीं दिया गया है, bible हमें दिया है कि हम उसमें से परमेश्वर की आवाज को सुने, पर्सनली हमारे खुद के जीवन के लिए उसकी आवाज को ग्रहण करें, ले पाए। और अगर हम ये सुनने में निष्फल होते हैं तो संसार के तूफान, संसार की बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो यकीनन हमें दबा देती है, हमें आगे बढ़ने नहीं देती है, हम, हमें निराश कर देती है, हमें तोड़ देती है। सो अगर हमें बचना है इन बातों से, संसार की तूफानों से और संसार में जो कुछ भी है जो हमें तोड़ने या तबाह करने पर तुला हुआ हो, उन सब से अगर बचा सकता है तो वो है परमेश्वर का वचन, परमे-, जो परमेश्वर की आवाज है। परमेश्वर का वचन क्या है, कहां से आता है? परमेश्वर की आवाज कहां से आती है? परमेश्वर के वचन से। सो हमें उधर फोकस करना बहुत आवश्यक है, हमें ध्यान देना ही पड़ेगा। अदरवाइज हम बोलते हैं कि खतरे से कैसे बचा जाए हमें पता नहीं चलेगा, हम टूट जाएंगे, हम, हम बिखर जाएंगे, हम हार जाएंगे, हम डिप्रेशन में चले जाएंगे। हो सकता है बहुत सारे लोग जैसे आज संसार में करते हैं कि गलत स्टेप ले बैठते हैं अपने जीवन में, मैरिज लाइफ में, व्यक्तिगत जीवन में, पारिवारिक जीवन में, कोई छोड़कर चला जाता है, कोई गलत गलत खराब स्टेप ले बैठता है प्यारे। और अगर ये ऐसे स्टेप ना लिए जाए, उसके लिए अगर कुछ बात आवश्यक है तो वो बात है परमेश्वर की वाणी, परमेश्वर का वचन। तो इस पर गौर करना बहुत जरूरी है। जब पौलुस ने ये बात बोली थी, फिर जब इन लोगों ने नजरअंदाज कर दिया, तूफान आया, बहुत कुछ हुआ, आखिर में जब एक जगह पर वो पहुंचने वाले थे, उस तूफान से मतलब उनका जहाज डूबने पर था, जो 276 लोग जब सवार थे वो पूरा जहाज डूबने पर था, उन्होंने सारा सामान भी फेंकने लगे। तब पौलुस ने एक आदेश वहां पर कप्तान को बोलकर वहां पर जारी करवाया। वहां पर आ, देखिए, मैं प्रेरितों का काम निकालेगा नहीं आप, मैं आपके लिए पढ़ता हूं। 27 और 42 में लिखा है, तब सैनिकों का यह विचार हुआ कि बंदियों को मार डाले, ऐसा ना हो कि कोई तैर के निकल भागे। लिखा है, परंतु सूबेदार ने पौलुस को बचाने की इच्छा से उन्हें इस विचार से रोका और यह कहा कि जो तैर सकते हैं पहले कूद कर किनारे पर निकल जाए। जो तैर तैरना जानते हैं वो तो स्वाभाविक रूप से चले जाएंगे, किनारे पर पहुंच जाएंगे, पर जिनको तैरना नहीं आता वो क्या करेंगे? जिनको तैरना नहीं आता और उनको जहाज डूबने पर है, क्या करेंगे? उनको समुद्र में डूबना तय है, पर बचाएगा कौन? फिर वहां पर यह बात लिखी है कि जो तैर सकते पहले कूद कर किनारे पर निकल जाएं, और बाकी कोई जो चौवालीसवें आदमी, बाकी कोई पटरों पर और कोई जहाज की अन्य वस्तुओं के सहारे निकल जाए। इस रीति से सब कोई भूमि पर बच निकले। सब बच गए, पर बचने का रास्ता क्या था? जो तैरना नहीं जानते, इंग्लिश में लिखा है, उनके लिए शब्द जो लिखा है, hold on to pieces of wood. जहाज की जो लकड़ियां हैं उसको उनको पकड़ना पड़ेगा अगर उनको बचना है तो। अगर वो उनको बचना नहीं है तो छोड़ दे, फिर वो डूब जाएंगे। पर यहां लिखा है कि सब लोग बच गए। इसका मतलब है कि जिनको तैरना नहीं आता था उन्होंने कुछ किया। क्या किया? जिनको तैरना नहीं आता था उन्होंने क्या किया? उन्होंने जहाज की लकड़ी को, टूटी हुई लकड़ी को पकड़ लिया, थाम लिया, और फिर आखिर में वो किनारे तक पहुंच गए। सो जो मूल बात पर मैं परमेश्वर हमें गौर करवाना चाहता है, हमारा ध्यान खींचना चाहता है, उस वचन की ओर मैं आपको ले जाना चाहता हूं, क्योंकि ये जो समय में से हम निकल रहे हैं प्यारो, जिसके लिए bible जो बातें बता रही है, जो बोल रही है कि परमेश्वर का आने का जो समय है ना, हमारे आसपास की स्थितियों को जब हम देखते हैं तो परिस्थितियां बदल रही है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक। गवर्नमेंट्स में बहुत भारी बदलाव आ रहे हैं। हर एक जो देश की जो सरकार है, आज हम देखें विश्व भर में, तो बहुत भारी बदलाव वहां पर आ रहे हैं प्यारो, बहुत भारी बदलाव आ रहे हैं। और ये जो बातें वर्णन करती है, चारों तरफ महामारियां, बीमारियां, बीमार, नई नई बीमारियों का उद्भव होना, परमेश्वर ने इसके बारे में लिखा है कि जब अंतिम समय आएगा तब ये बातें का प्रारंभ हो जाएगा। ये तो पीड़ाओं का प्रारंभ होगा क्या है कि नहीं, ये ये सब बात है। पर प्रभु इसमें से बचाना चाहता है।
जो थामे रहेंगे, जो पकड़े रहेंगे, वो बच जाएंगे। जैसे मैंने अभी उदाहरण दिया कि जो बचना चाहते हैं वो हेलीकॉप्टर से जो रस्सी डाली उसको उनको पकड़ना ही पड़ेगा। जैसे पौलुस की इस यात्रा में उन लोगों ने जिनको तैरना नहीं आता और बचने की लकड़ी को पकड़ लिया, होल्ड कर लिया, सो वो बच गए। सो नेक्स्ट जो इस संसार पर आने वाला है, जिसको परमेश्वर का क्रोध और कोप कहा गया है, पर उससे पहले प्रभु अपने लोगों को बचाना चाहता है। इवन जो लोग रह जाएंगे उसमें उनके लिए भी प्रभु की योजनाएं हैं बचने के लिए, पर नहीं, हमें प्लान बी की जरूरत नहीं है, हमें प्लान ए की जरूरत है, है ना। तो why would we think about plan B? हमें प्लान बी की आवश्यकता नहीं है, हमें प्लान ए की आवश्यकता है कि हम कैसे इस बातों से निकाले जाए, उठा लिए जाए, ताकि हम इस संसार में जो प्रभु का क्रोध जारी होने वाला है और जो संकट इस संसार पर आने वाला है उससे कैसे बचा जाए। और इसके लिए जो बहुत मूल जो बात है प्यारो, आज हम उसकी ओर गौर करेंगे। मेरे पास समय बहुत कम होगा, पर जितना हम सीख पाएंगे, समझ पाएंगे, आप प्लीज समझने का पूरा प्रयास करना, मेरे साथ बने रहिएगा। प्रकाशित वाक्य दूसरा अध्याय और 25वीं आयत निकालेंगे। दूसरा अध्याय और 25, प्रकाशित वाक्य 2 और 25। यहां पर अंतिम समय की को जो सात कलीसिया है उनको लेकर नहीं जो पत्रियां जारी की गई थी वो यूहन्ना को परमेश्वर ने दी थी कि ये अलग अलग कलीसियाओं के लिए है। जो उस समय में, जो पहली सदी में जो बात थी, इन कलीसिया को लेकर प्रभु ने जो ऑब्जर्व किया था इन कलीसियाओं में, जो जैसे नहीं हम ऑब्जर्व करते हैं कि भाई हाँ ये घर में तो कुछ बराबर नहीं लग रहा है, इस घर में कुछ व्यवस्था नहीं है, कहीं पर जाएंगे तो लगा अरे हाँ ये घर में कितना अद्भुत है, कितनी अच्छी व्यवस्था है। हम ऑब्जर्व करते हैं, हमारी आंखें सब कुछ निहारती है और ये कुछ आ, कुछ फाइनल जजमेंट हमारे आगे पहुंचता है नतीजा कि भाई हाँ यहाँ पर क्या है क्या है। तो परमेश्वर ने उस समय में जो कलीसियाओं का दौरा लिया पवित्र आत्मा ने, वो जो बातें उन्होंने देखी, जांच पड़ताल की, वो उसको आधार पर परमेश्वर ने ये बातें लिखी और यूहन्ना को बताई और यूहन्ना को लिखवा कर अलग अलग कलीसिया को भिजवाएगी। ये सात कलीसियाएं थी, उन सात कलीसिया को सात कलीसिया को एक एक कलीसिया को एक एक पत्र भेजा गया और वो पत्रों का वर्णन यहाँ पर प्रकाशित वाक्य दूसरे अध्याय से दूसरे और तीसरे अध्याय में किया गया, सात कलीसियाओं के सात पत्रों के बारे में। और यहाँ पर जो लेटर लिखे गए थे उसमें नहीं, ये हमारे अंतिम समय की कलीसियाओं को भी उसी तरह से बिल्कुल लागू होता है।
जितनी भी वर्ल्ड वाइड विश्वव्यापी कलीसियाएं हैं उन सभी को ये लेटर, ये सात पत्रियां लागू होती है प्यारो। और उसमें ये जो मूल बात है प्रकाशित वाक्य दो और पच्चीस, ये जो दो और पच्चीस आयत है ये थुआतीरा की कलीसिया थी। और ये थुआतीरा की कलीसिया को परमेश्वर ने ये लिखा, दो और पच्चीस लिखा है कि पर हाँ, जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक थामे रहो। क्या लिखा है? मेरे आने तक थामे रहो। बाकी तो मैं संभाल नहीं रहा हूं, तब तक तुम्हें मैंने जो प्रॉमिसेस आपको दी है, मैंने जो योजनाएं बचने के लिए या तो मुझे फॉलो करने के लिए जो बातें दी है, जो सूचनाएं इंफॉर्मेशन जारी की है, उसको थामे रहना है। कब तक? मेरे आने तक। यीशु ने ये बोला मेरे आने तक, मतलब या तो उनका आना हो या हमारी मृत्यु हो, ये दो में से कोई एक पल है जो अनिश्चित है, जो कभी भी हो सकते हैं। पर हमें हमारा अंतिम स्थान अगर सुनिश्चित करना है तो परमेश्वर के इस वचन को गौर करना बहुत आवश्यक है प्यारो। जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक होल्ड ऑन लिखा है, होल्ड ऑन मतलब थामे रहो, पकड़े रहो। तीसरा अध्याय और ग्यारहवीं आयत में ये ही बात लिखी गई है। वो लिखा है फिलाडेल्फिया की कलीसिया को, तीन और ग्यारह, फिलाडेल्फिया की कलीसिया को लिखा है, मैं शीघ्र ही आने वाला हूं, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रहे कि कोई तेरा मुकुट छीन न ले। मैं शीघ्र ही आने वाला हूं। सुन रहे हैं आप लोग? जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रहे कि कोई तेरा मुकुट छीन न ले। इसका मतलब है कि कुछ है जो हमारे लिए तय किया है परमेश्वर ने, और लिखा है कि तेरा मुकुट, तेरा मुकुट, यस, तेरा मुकुट कोई छीन न ले। इसके लिए क्या कर, जो कुछ तेरे पास है उसको, क्या है हमारे पास, आज हम उसको भी थोड़ा देखना चाहेंगे कि क्या है जिसको हमें थामे रखना है। भाई गलत कोई चीज आप थाम लोगे तो क्या होगा, आप, आपका भविष्य अनिश्चित होगा, आपका भविष्य सच में बहुत खतरे में होगा, अनिश्चित होगा। अगर आपको सुरक्षित और सुनिश्चित भविष्य चाहिए तो सबसे बड़ी बात और महत्वपूर्ण बात है वो है यह परमेश्वर का वचन, ये bible दिख रहा है, ये मेरे पीछे बोले आप लोग, इस bible को हाथ में लेकर आप कहे, मुझे प्रभु यीशु मसीह के आने तक या तो मेरे जीवन के अंतिम समय आने तक इस वचन को थामे रखना है। यीशु मसीह की बातों पर चलना जारी रखना है। आमीन। यस, तीन और ग्यारह में भी यही बात लिखी है, कोई छीन ना ले, चला जाएगा। कंटिन्यू टू होल्ड। देखो ये जो होल्ड जो शब्द है, पकड़े रख, थामे रख, उसका जो ग्रीक जो शब्द लिया है वो है क्रेटियो, क्रेटियो, जिसका मीनिंग होता है इंग्लिश में होल्ड, या तो दूसरा है टू सीज दिस, और एक वर्ड है क्लिंगिंग, और, और एक और वर्ड है टू कंटिन्यू टू होल्ड, मतलब पकड़े रहो, जारी रहो उसको पकड़कर। और एक और वर्ड लिखा है जो मत्ती पच्चीस और पचास में लिखा है, जब यीशु मसीह को खोलना नहीं वचन, यीशु मसीह को पकड़ने के लिए सैनिक वहां पर गेत्सेमानी वाड़ी में वहां पर आए बाग में, क्या हुआ वहां पर? यहूदा उनके साथ आया था और लिखा है कि उन्होंने यीशु को धरपकड़ कर लिया, अरेस्टेड, दे अरेस्टेड जीसस। मतलब क्यों पकड़ लिया? क्योंकि वो छूट कर भाग ना जाए, या तो उनको छुड़ा कर उनके चेले भाग ना जाए, इसलिए उनको क्या किया उन्होंने, इतने सारी तादाद में वहां पर सैनिक और सब मिलकर आए थे यीशु को पकड़ने के लिए। क्यों? क्योंकि वो उनको ग्रैब कर लेना चाहते थे, कि वो भागने का मौका नहीं देना चाहते। सो प्यारो, आप समझ रहे हो, इस तरीके से प्रभु हमें चाहता है कि हम उसको थाम ले कि जो हमारे हाथ से छूट न जाए। समझे आप? प्रभु कहना यह चाहता है कि परमेश्वर की बातों को हम उस तरीके से थाम ले, पकड़े रहे कि वो छूट न जाए हमारे हाथ से। क्योंकि संसार में ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो, जो पकड़ने के लिए, थाम लेने के लिए हमारे आगे बहुत भारी आकर्षण आ जाएंगे। और शैतान तो बहुत चालाक है प्यारों, वो तो, वो तो सौदा करता है आज तक, और बहुत सारे लोगों को गलत सौदों में फंसा दिया, उनकी विश्वास की यात्रा में से उनको रिटायर कर दिया और गलत ट्रैक पर चढ़ा भी दिया उनको। क्यों? क्योंकि वो लोग प्रभु के प्रेम में स्थिर ना बने रहे, सो वो लोग उसमें से निकल गए प्यार। तो ये जरूरी है कि जैसे कोई चीज को हाथ से निकलने नहीं देना है, उस सेंस में, उस मीनिंग में हमें परमेश्वर की बातों को पकड़ लेना है, थाम लेना है। देखिए एक और बात मैं आपको बताना चाहूंगा, प्रेरित, अ, पौलुस ने जो बात बोली, फिलिपियों की पत्री आप निकाले, फिलिपियों की पत्री तीन और बारह, फिलिपी तीन और बारह, यह मतलब नहीं कि मैं पा चुका हूं या सिद्ध हो चुका हूं। अब मूल बात यहां पर आ रही, पर उस पदार्थ को पकड़ने के लिए दौड़ा चला जाता हूं जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा था। उस पदार्थ को पकड़ने के लिए दौड़ा चला जाता हूं जिसके लिए प्रभु यीशु ने मुझे पकड़ा था। ओह हालेलुया। आप रुकिए यहां पर, पढ़िए नहीं अब bible में क्या लिखा, क्या बोला परमेश्वर पौलुस ने, मुझे जिसके लिए पकड़ा था वो थामने के लिए मैं दौड़ा चला जाता हूं। पॉल यहां पर बोल रहा है, पौलुस, कि वो एक रेस में है जो रेस के अंत में उसको कुछ मिलने वाला है, उसको थाम लेना है उसको, और उसको पकड़ने के लिए वो दौड़ा चला जाता है। कौन सी रेस में आप शामिल हो? मैं आपसे प्रश्न कर रहा हूं कलीसिया, HOUSE OF PRAYER की कलीसिया, आप कौन सी रेस में शामिल हो? सुनने वाले लोग ऑनलाइन बहुत सारे लोग सुन रहे हैं, आप कौन सी रेस में शामिल हो? किस रेस में शामिल हो? आपको पता है प्रभु यीशु ने, आपको पक्का पता है कि प्रभु यीशु ने जो पकड़ने के लिए आपको थामा है वो आपने थाम लिया है? जो पदार्थ प्रभु आपके हाथों में देना चाहता है उसको, उसको आपने थाम लिया है क्या? आपको पता है किस रेस में शामिल हो? किसको पकड़ने के लिए आप भागे चले जा रहे हो? क्या संसार तो नहीं है ना? या संसार की लुभावनी बातें तो नहीं है ना जो आपको खींच रही है और उसको पकड़ने के लिए आप खींचे चले जा रहे हो? थोड़ा रुक कर गौर कीजिए, आपके जीवन की, आपकी लाइफ की रूटीन क्या है? आप किन बातों में अपने टाइम को ज्यादा इन्वेस्ट कर रहे हो? वो आपकी दौड़ है, वो आपकी दौड़ है जहां पर आपका टाइम आप इन्वेस्ट कर रहे हो ज्यादा, वो आपकी दौड़ है। मेरा कहने का मतलब ये नहीं कि आप नौकरी कर रहे हो मतलब आप संसार के नौकरी करना तो प्रभु कहता ही है, पर जो समय आपको मिलता है उसकी मैं बात कर रहा हूं। उस समय में आप क्या कर रहे हो? कौन सी बातें आपके माइंड को बिजी रखती है? हम्म, कौन सी बातें आपके माइंड को बिजी रखती है? क्या वो परमेश्वर की बातें हैं? परमेश्वर की ठहराई हुई प्लानिंग है, योजनाएं हैं, कि या तो आपकी अपनी प्लानिंग है, आपका अपने सपने हैं, आपकी अपनी योजनाएं हैं?
क्या थाम कर रखना है, अभी वो क्लियर होगा आपको क्या थाम कर रखना है। पौलुस ने साफ बोल दिया है कि उस पदार्थ को पकड़ने के लिए दौड़ा चला जाता हूं जिसको पकड़ना सबसे पहला मसीह में आने के बाद मुझे, मेरे लिए आवश्यक है। लिखा है कि जिसके लिए मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा है। हालेलुया। मसीह यीशु ने मुझे पकड़ा है। मसीह यीशु में आप और मैं आ तो गए हैं, पर मसीह यीशु जो हमारे हाथ में रखना चाहते हैं वो है कि क्या है? क्या कुछ और हम पकड़कर दौड़ रहे हैं? पता भी है क्या क्या पकड़कर हम दौड़ रहे हैं? आपको बैटॉन रेस के बारे में अगर मालूम हो, बैटॉन रेस नहीं, वो, वो एक बैटॉन मतलब एक, एक डंडा होता है वो रेस में, और पहला राउंड, दूसरा राउंड, तीसरा राउंड, ऐसे चार पांच राउंड होते हैं, लैप जिसको बोलते हैं। सो हर एक लैप में अलग अलग दौड़ने वाले लोग होते हैं। मान लो कि मैं पहली लैप में हूं तो मेरे हाथ में, अ, मेरे लाइन में और भी दूसरे दौड़ने वाले लोग हैं। मेरे हाथ में जो बैटॉन है उसको लेकर मुझे दौड़ना है, मेरे एक राउंड को पूरा करना है, और मेरा राउंड पूरा होगा तो अब आगे एक जन तैयार होगा, वो उसको वो बैटॉन, वो डंडा मुझे उसको देना है ताकि वो, वो डंडा लेकर वो दौड़ेगा। फिर तीसरी लैप में तीसरा बंदा खड़ा होगा, जब वो दूसरा बंदा दौड़ कर अपनी दौड़ पूरी करके आएगा वो उसको हैंड ओवर करेगा, और वो तुरंत वो लेकर थोड़ा भी समय वेस्ट नहीं करेगा और वो तुरंत दौड़ेगा। और इस प्रकार आखिर में जो दौड़ेगा, नहीं, आखिर में जो दौड़कर पूरा करेगा वो जीत जाएगा। So we have to hold on something. नहीं, हमें कुछ बातों को पकड़ लेना है जो परमेश्वर यीशु मसीह ने हमारे लिए रखी है। पर शैतान नहीं चाहता कि वो बातें हम पकड़े जो यीशु मसीह ने हमें पकड़ने के लिए ठहराई है, थाम लेने के लिए ठहराई है। शैतान हमारे साथ गलत डीलिंग करता है, गलत सौदे करता है। आपको पता भी है, कभी जांचते भी हो आपके जीवन में क्या सौदे आप कर बैठते हो कभी, और कौन सी चीज आप अपने जीवन में, आपकी पर्सनल लाइफ में खरीद लेते हो। वो हो सकता है आपका करियर, वो आपका पर्सनल लाइफ हो, लाइफ पार्टनर की बात हो, या कोई भी बात हो। ऐसे सौदे से बचे जो प्रभु की रेस से आपको बाहर कर देते हैं, प्रभु की ठहराई हुई दौड़ से आपको बाहर खींच कर ले जाते हैं। ऐसे, ऐसी दौड़ से दूर रहिए। सुन रहे हैं, आपके कान है कि नहीं? ऐसी दौड़ से अपने आप को दूर रखिए, पर उस दौड़ में अपने आप को शामिल रखिए जो दौड़ने के लिए परमेश्वर ने आपको चुना है, आपको पकड़ लिया है। अब देखिए, अंतिम समय की कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह वही बोल रहे कि जब तक मैं ना हूं तो तेरे पास जो है उसको थामे रख। लिखा है कि नहीं तो तेरा मुकुट कोई छीन लेगा, तेरा, तेरा इनाम कहीं और चला जाएगा, और तुझे, तेरा उद्धार तो है, मैंने तुझे बचा लिया है, पर जो है दौड़ उस इनाम को लेने के लिए जो परमेश्वर ने हमारे लिए ठहराया है। देखिए क्या लिखा है यहाँ पर, प्रभु का वचन हम आगे पढ़ना चाहते हैं।
मेरे साथ गलातियों की पत्री छह और आठ आप पढ़े। गलातियों की पत्री छह और आठ लिखा है, क्योंकि जो अपने शरीर के लिए बोता है वह शरीर के द्वारा क्या काटेगा? विनाश की कटनी काटेगा। और जो आत्मा के लिए बोता है वह आत्मा के द्वारा अनंत जीवन की कटनी काटेगा। समझ में आ रहा है? शरीर और आत्मा ये दोनों हमेशा ऑपोजिट नहीं इच्छाएं वो रखेंगे। पवित्र आत्मा आपकी आत्मा में बसा हुआ है और वो आपको परमेश्वर की बातों की ओर ले जाने के लिए आपके अंदर आवाज लेगा, देता रहेगा वो आवाज कि बेटा चल उठ जा जल्दी, प्रार्थना में बैठ, वचन को पढ़, वचन के बारे में चर्चा कर, गलत गलत बातों में अपने आप को मत उलझाए रख, तेरा समय वेस्ट हो रहा है। क्यों तू गलत बातों में, गलत चर्चाओं में अपने आप को उलझाए हुआ रखता है? इन झगड़ों से, इन विवादों से तू अपने आप को दूर रख। पर शैतान नहीं चाहता है कि हम उन बातों से दूर रहे। शैतान चाहता है कि हम परमेश्वर की बातों से दूर रहे, हम मेल मिलाप, शांति और इन सब बातों से दूर होकर लड़ाई या झगड़े नहीं, परिवार में, विश्वासियों में कहीं ना कहीं ये बातें होती जाती है। और अंतिम दिनों में तो लिखा है लोगों का प्रेम ठंडा हो जाएगा, तो ये बातें बढ़ जाएगी, विवाद बढ़ते जाएंगे। पर प्रभु के जनों के लिए क्या है, जो लोग प्रभु को ढूंढने वाले हैं वो इन सब बातों से दूर रखेंगे अपने आप को, अपने परिवार को पारिवारिक विवाद होने से बचाए रखेंगे। ओ, ऐसी चर्चा मुझे परिवार में नहीं करनी है जो हस्बैंड और वाइफ के बीच में झगड़ा पैदा करती है, बच्चों और भाई बहनों के बीच में झगड़ा पैदा करती है। अरे नहीं नहीं, नहीं, ऐसी चर्चा नहीं करनी, छोड़ो इन बातों को। हमें उन बातों पर ध्यान रखना है हमेशा कि जो प्रभु में आगे बढ़ने के लिए हमें प्रोत्साहित करती है। पौलुस कहता है मैं दौड़ा चला जाता हूं। हम कहाँ दौड़े चले जाते हैं, हम निकल पड़ते हैं, कुछ भी बात आ जाती है। तो आत्मा के लिए बोना है, इसका मतलब है शरीर के लिए बोएंगे तो विनाश की कटनी काटेंगे, पर आत्मा के लिए जो बोएंगे लिखा है वो अनंत जीवन की कटनी काटेंगे। एक और थोड़ा सा आगे हम पढ़ेंगे, मत्ती छह और उन्नीस बीस, मत्ती रचित सुसमाचार छह और उन्नीस बीस।
हम्म, क्या लिखा है यहाँ पर? अपने लिए पृथ्वी पर धन इकट्ठा न करो, जहां कीड़ा और काई बिगाड़ते हैं और जहां चोर सेंध लगाते हैं और चुराते हैं, परंतु अपने लिए स्वर्ग में धन इकट्ठा करो। क्या लिखा है? अपने लिए कहाँ इकट्ठा करना है? स्वर्ग में। अरे भाई स्वर्ग में तो कैसे जाएगा सब? स्वर्ग में धन इकट्ठा करना, इसका मतलब क्या है? और यहाँ पर धन इकट्ठा करना, ये तो सब पता है कि बैंक बैलेंस बढ़ाओ, अपनी मिलकत, अपनी जागीर, अपनी जायदाद बढ़ाओ, ये है मेरे पास, ये है, नहीं। और देखिए हर एक का धन भी अलग अलग है। किसी के लिए धन का मतलब होता है पैसा, किसी के लिए धन का मतलब होता है उसका नाम, किसी के लिए धन का मतलब होता है उसकी जरूरतें। बस वो उसकी, उसके पास है तो भी लगा ही रहेगा उसको पाने के लिए, गलत सौदे करता रहेगा, अपना टाइम वेस्ट करता रहेगा। लिखा है परंतु अपने लिए स्वर्ग में धन इकट्ठा करो, जहां न तो कीड़ा और न काई बिगाड़ते और ज-, और जहां चोर न सेंग लगाते और न चुराते, क्योंकि जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा। क्या लिखा है? जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी लगा रहेगा। और हम तो मन से प्रेम करने की बात करते हैं प्रभु को, तो हम किसको प्रेम करेंगे? कहीं ना कहीं हम संसार को और संसार की बातों को प्रेम करते रहेंगे प्यारों। खाने पीने को प्रेम करने वाले बन जाते हैं लोग, संसार की आकर्षित चीजों को प्रेम करने वाले लोग बन जाते हैं, कपड़ों को प्रेम करने वाले लोग, गहनों को प्रेम करने वाले लोग बन जाते हैं, अपने मान सम्मान को प्रेम करने वाले लोग बन जाते हैं। जो अपने आप को बहुत, मतलब अपने आप पर ही जो फोकस रहता है ना, उनका ईगो बहुत ऊंचा हो जाता है और वो नहीं, हर हर बातों में उखड़ पड़ते हैं। हमें इन सब बातों से दूर रखना है अपने आप को प्यारों। जहां तेरा धन है वहां तेरा मन भी रहेगा। मतलब जो हाथ में हमें रखना है, जो थाम कर चलना है, वो नहीं कुछ और आ जाएगा। ये रेस है प्यारो जिसमें हमारे हाथ को साफ रखना है और हमारे हाथ में जो प्रभु चाहता है वो थामे रखना है। क्या थामे रखना है वो आगे और भी क्लियर होता जाएगा। ऐसे सौदे, ऐसी बातों से अपने आप को दूर रखे जो प्रभु को पसंद नहीं है। ऐसे वार्तालाप से, ऐसे विवादों से प्रभु, आप प्रभु को जो पसंद नहीं है उनसे अपने आप को अलग रखे, दूर रखे प्यारो, क्योंकि प्रभु नहीं चाहता ऐसी बात के जो हम, जिसमें हम शामिल हो। लिखा है कि जहां तेरा मन है वहां, जहां धन है वहां पर तेरा मन लगा रहेगा, वहीं पर तेरा ध्यान, वहीं पर तेरी सोच रहेगी। वापिस हम प्रकाशित वाक्य में दूसरे अध्याय में आ जाते हैं और उस बातों की और गौर करते हैं। देखिए वहां पर क्या बात है।
दो और बारह, ये पिरगमुन की कलीसिया को परमेश्वर ने क्या बात बोली है? दो और बारह, प्रकाशित वाक्य दो और बारह क्या लिखा है? क्या थाम कर रखना है? पिरगमुन की कलीसिया के दूत को यह लिख। यूहन्ना को प्रभु ने यह बता रहा, बताया कि पिरगमुन की कलीसिया को के दूत को, मतलब कल, उस कलीसिया के पास्टर, उनके अगुवों को यह लिख। लिखा है जिसके पास दो धारी और तेज तलवार है वो यह कहता है। किसके पास दो धारी और तेज तलवार है? यीशु मसीह। और वो यह कहता है कि मैं यह जानता हूं कि तू वहां रहता है जहां शैतान का सिंहासन है। मतलब उस कलीसिया के लिए लिखा है कि तू वहां रहता है जहां शैतान का सिंहासन है, तू मेरे वहां ऐसी जगह पर है तू, फिर भी लिखा है कि तू मेरे नाम पर स्थिर रहता है। वो हालेलुया। पेरगमुन की कलीसिया को प्रभु कहता है ऐसी जगह पर है जहां शैतान का सिंहासन है, पर फिर भी तू मेरे नाम पर स्थिर रहता है। और नंबर वन स्थिर रहता है उसके नाम पर, और नंबर दो दूसरे मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा। मतलब कंटिन्यू, तूने अपने आप को डिनाई नहीं किया मेरे पर विश्वास में बने रहने के लिए। हालेलुया। देखिए दो महत्वपूर्ण बात है यहां पर कि उसके नाम पर स्थिर रहना, उसके नाम को पकड़े रहना। हेलो हालेलुया, यीशु के नाम को पकड़े रहना मतलब वो जाप करना नहीं बोल रहे प्रभु, सुबह शाम उठते यीशु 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 यीशु, वो माला जपो, वो नहीं है प्यार, वो बात नहीं है यहाँ पर। यीशु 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 ये प्रभु नहीं बोल रहा है। उसके नाम को पकड़े रहना है, मतलब उसके नाम की महिमा को ढूंढना है। हम गाना गाए ये जिंदगी तेरी महिमा गाती रहे सर्वदा, तो क्या गाना गाने से हो जाएगी महिमा? एक गाना क्या पूरी लाइफ के लिए चलता रहेगा, हमारे लिए बजता रहेगा वो गाना? अरे प्यारो, गाना तो पूरा हो जाएगा, जीवन चालू है। जीवन से महिमा प्रभु बोलता है, जीवन के व्यवहारों से, जीवन की डीलिंग से। यीशु का नाम लेने में आज हमें शर्म आ जाती है, नहीं? प्रभु ने हमें अलग किया, पर हम वापिस वही जगह पर जा रहे हैं जहां से प्रभु ने हमें निकाल कर लाए थे। लिखा है मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा। मतलब परीक्षा के समय में भी वो पीछे नहीं हटे हैं। प्रभु यह कहता है कि परीक्षा में अपने आप को स्थिर रखना। याकूब की पत्री पहला अध्याय में बहुत क्लियर परीक्षा को लेकर लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हो। याकूब की पत्री पहला अध्याय, उसमें लिखा है धन्य है वह मनुष्य जो परीक्षा में स्थिर रहता है। देखिए ऐसे तो सब लोग स्थिर स्थिर ही दिखेंगे, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड, सब चलता रहेगा, पर परीक्षा ही सब कुछ तय करती है कि हम किसके हैं। विदाउट एग्जामिनेशन नहीं, कोई भी परख के बगैर कोई नतीजे पर हम आ नहीं सकते हैं। और इसीलिए परमेश्वर भी हमें सुनिश्चित करने के लिए परीक्षाओं को आने देता है, परमिट करता है। प्रभु खुद परीक्षा नहीं लेता है, पर परीक्षा को परमिट करता है वो हमारे जीवन में आने के लिए। लिखा है जो परीक्षा में स्थिर रहता है, क्योंकि वह खरा निकलकर जीवन का वह मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिज्ञा प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों से, अपने प्रेम करने वाले, उसके देखिए प्रेम करने वाले लोग हैं ना प्रभु को, वो परीक्षा में से निकलेंगे। बाकी लोग परीक्षा में क्या होंगे पता है? फेल हो जाएंगे। हमारे समय को हम पूरे दिन भर चेक करेंगे तो पता चल जाएगा कि आज की परीक्षा में मैं पास हुआ कि फेल हुआ। मेरे विचारों को, मेरी बोली को अगर रिकॉर्ड करके हम सुने नहीं तो पता चलेगा कि मैं आज पास हुआ कि फेल हुआ, कितनी परीक्षाओं में मैं फेल हुआ, सब पता चल जाएगा प्यारो। और वो बताएगा। हमारे हमारे ट्रेडिशन, हमारे रिवाज, रीति रिवाज प्रभु को नहीं चाहिए। प्रभु को हमारा हृदय चाहिए प्यारो। प्रभु को हमारे रीति रिवाज नहीं चाहिए कि कितना हम ऑनलाइन bible study में, ऑनलाइन चर्च सर्विस में बैठते हैं। तो क्या पूरा हो गया आज का कोटा, एक हफ्ते का कोटा पूरा हो गया प्रभु को देने का? इसका मतलब अगर हम चर्च सर्विस में बैठ गए तो बाकी के घंटों का क्या, कौन सी रेस में हम दौड़ेंगे फिर वापिस? कभी सोचा भी है प्यारो आपने कि मेरे लाइफ से प्रभु को महिमा मिल रही है कि खाली गाने ही जा रहे हैं मेरे लाइफ से? जरा सोचे प्यारो, अदरवाइज आप वो नहीं पकड़े रहे हो जो प्रभु चाहता है, और प्रभु जब उठाएगा तब आप नहीं उठोगे क्योंकि आपने कुछ और पकड़ कर रखा है। समझ में आ रहा है ना? जो पकड़ा है प्रभु पकड़वाना चाहता है वो ही नहीं पकड़ा होगा तो उठाएंगे कैसे भाई? नहीं, वो रस्सी को पकड़े पकड़ने वाले ही लोग तो बचेंगे ना उस संकट से। वो रस्सी क्या है यार? कलीसिया के लिए लिखा है तू मेरे नाम पर स्थिर रहता है। हालेलुया। तूने शैतान की गद्दी वहां पर है, फिर भी तूने मेरे नाम को पकड़ कर रखा है, स्थिर है तू, मेरे नाम पर स्थिर रहा है। लिखा है मुझ पर विश्वास करने से तो पीछे नहीं हटा है। हालेलुया। हम तो पीछे हटने में देरी भी नहीं करते। नहीं प्यारो, कदम आप देखिए लड़खड़ा तो नहीं रहे ना, या तो हम पीछे तो नहीं ले लिए ना, समाज में तो नहीं चले गए ना, समाज के डर से कहीं गलत निर्णय तो नहीं ले रहे ना समाज के डर से। अरे प्यारो एक बात याद रखो, सब कुछ खत्म हो जाएगा, सब कुछ चला जाएगा, वो ही रहेगा जो आखिर में आपके हाथ में होगा। यस, आपके हाथ में जो रहेगा ना वो, अगर अंतिम दिन तक आप पैसे कमाने में वेस्ट अपने आप को मतलब आ, मतलब शामिल रखोगे, क्या होगा पता है? अंतिम समय में प्रभु उठाने आएगा ना, तो जो रहने वाला है ना वो ही रहेगा।
अब ये सब चीजें तो मिट जाएगी, सो मतलब हमारे हाथ में तो कुछ नहीं बचेगा। सो उठाए कैसे जाए, प्रभु किसको लेगा फिर? प्यारो, अगर आप सच में बचना चाहते हो तो उन बातों की ओर गौर करें जो आपने पकड़ कर रखी है, या तो जिसको पकड़ कर रखना है आपको थाम कर चलना है, उसके नाम पर स्थिर रहना सीख ले प्यारो, और उस पर विश्वास में करने में कभी पीछे ना हटे। देखिए, एक और आयत हम पढ़ेंगे। ये पेरगमुन की कलीसिया है, आ, उनके लिए एक और गंभीर बात है। देखो चौदहवीं आयत लिखा है, पर मुझे, देखिए यहां पर दो टाइप के लोग हैं चौदहवीं आयत में। एक तो है जो उसके नाम पर स्थिर रहते हैं, और दूसरे वो एक, एक वो है जो उसके नाम पर स्थिर रहते हैं और विश्वास करने से पीछे नहीं हटते हैं, और दूसरे वो है जिनके बारे में चौदहवीं आयत में लिखा है, यीशु बोलते हैं कि पर मुझे तेरे विरुद्ध कुछ बातें कहनी है, क्योंकि तेरे यहाँ कुछ ऐसे जो बिलाम की शिक्षा को मानते हैं, मतलब गलत शिक्षा को लेकर चल रहे हैं। परमेश्वर की शिक्षा को जो कलीसिया में अगुवों के द्वारा प्रभु देना, जन को में हम फिट बैठते वो पकड़ेंगे, बाकी जहां वचन में हम फिट नहीं बैठते वो बात को हम छोड़ देंगे। प्रभु यहाँ पर बोल रहा है कि ऐसे है जो बिलाम की शिक्षा को लेकर चल रहे हैं। हम बिलाम कौन है उसकी ओर नहीं जाना चाहते हैं, ये बहुत अलग विषय हो जाएगा, पर गलत चीज को पकड़े हुए हैं। दो टाइप के लोग हैं एक ही कलीसिया पर, दो टाइप के। एक है कि जो वचन को, परमेश्वर की बातों को विश्वास रखकर प्रभु यीशु के नाम को स्थिर पकड़े हुए हैं, और दूसरे है कि कुछ गलत चीज लेकर हाथ में आगे बढ़ रहे हैं। आप कहां पर हो? लिखा है वैसे ही तेरे यहाँ कुछ ऐसे हैं जो निकोलाइयों की शिक्षा को मानते हैं, और उनके लिए प्रभु क्या बोलता है? मन फिरा, चेंज योर माइंड, मतलब वॉश योर माइंड। तेरे माइंड में से उन बातों को निकाल जो तुझे गलत रेस में ले जा रहे हैं, जो तेरे हाथ में गलत बातों को रख देता है, उन बा, उन बातों को हटाओ हाथ में से, जीवन में से हटाओ, उन माइंड, माइंड में से हटाओ उन बातों को। माइंड और हार्ट प्रभु के वचन को बोने के लिए, रखने के लिए है। अगर मैं गंभीर बात स्टेटमेंट बोलूं तो आपका माइंड और आपका हार्ट प्रभु के वचन को बसने के लिए प्रभु ने दिया है। यूं ही प्रभु ने बीज बोने वाला दृष्टांत नहीं बोला है कि हृदय में बीज बोया जाता है, हार्ट में लिखा है, कुलुस्सियों में लिखा है कि आपके हृदय में प्रभु के वचन अधिकार से बसने दो। दाऊद इसीलिए तो कहता है कि मैंने तेरे बात को, तेरे वचन को मेरे हृदय में रख छोड़ा है। क्यों? क्योंकि मुझसे पाप न हो। हम तो सोचते हैं कि हम तो पवित्र है, हम तो बहुत अच्छे हैं, भले हैं, हमारी संगति अच्छे लोगों के साथ है, पर हमारे सौदे कहाँ हैं, हमारी बोली कैसी है, हमारे व्यवहार कैसे है, हम किन बातों को सुनना पसंद करते हैं।
जरा जांचे प्यारो अपने आप को। प्रभु मन फिराने की बात बोलता है ऐसे लोगों के लिए। वॉश योर माइंड, आपके मनों को धो दो प्रभु के वचनों से। फरीसियों को भी मार्क सात और आठ में प्रभु ने साफ बोल दिया कि आप होठों से मेरा आदर करते हो पर हृदय तो दूर है और व्यर्थ उपासना कर रहे हो। You hold on human traditions, ऐसा लिखा है इंग्लिश में जो वर्ड्स लिखा है कि तुम लोग जो सिर्फ मुंह से बात करते हो, और लिखा है परमेश्वर की आज्ञा को टाल कर मनुष्य की रीतियों को मानते हो। इसलिए ये बोला ऐसा करना भाई, हाँ ऐसे ऐसे करना, ऐसे रहना भाई। अरे प्रभु का वचन क्या कहता है वो हमें देखना है। लिखा है कि ऐसे लोगों की आराधना उपासना व्यर्थ है जो सिर्फ होठों से बोलते, होठों से गाते, मतलब, और उनका ध्यान, उनका माइंड, उनका टाइम कहीं और बातों पर है जो प्रभु की नहीं है। क्या हाथ में लगेगा अंतिम समय में? ये सब बातें हाथ में रहेगी तो कुछ नहीं बचने वाला प्यारो, हम यहीं रह जाएंगे। जांचो अपने आप को। दूसरा तीमोथी दो और उन्नीस एक आयत पढ़कर हम पूरा करेंगे। दूसरा तीमोथी दो और उन्नीस क्या लिखा है? तो भी परमेश्वर की पक्की नींव बनी रहती है और उस पर यह छाप लगी है, प्रभु अपनों को पहचानता है। लिखा है प्रभु अपनों को पहचानता है। हालेलुया। प्रभु को पता है मेरे कौन, ये पचास जो जन जो है ना, ये इसमें मेरे कौन, ये ऑनलाइन वर्शिप में ये जो व्यूअर्स है ना, जो इतने हम बोलते हैं कि हाँ इतने लोग जुड़े हैं, पर उसे जुड़ने वालों में से मेरे कौन, प्रभु पहचानता है। प्रभु जांचता है कलीसिया में, उस पेरगमोन की कलीसिया में, लेकिन तेरे यहाँ कुछ ऐसे है हो, मतलब समझ में आ रहा है, प्रभु प्रभु अलग कर देता है सबको, डिवाइड करता है प्रभु का वचन। ये प्रभु का वचन पालने वाले लोग और ये प्रभु का वचन को, आज्ञा को टालने वाले लोग। लिखा है फिर भी अपनी मर्जी से चलते हैं। प्रभु को पता है कि तेरे हमारे यहाँ कौन ऐसे लोग हैं। लिखा है प्रभु की नींव बनी रहती है पक्की, परमेश्वर की पक्की नींव बनी रहती है। जो नींव होती है ना, फाउंडेशन, वो इमारत को पकड़े रहता है प्यारो। इमारत बड़ी और मजबूत कैसे तय होती है पता है? वो तो पता भी नहीं होता, बाहर नहीं दिखता है, वो जमीन के अंदर होता है, इसलिए नहीं दिखता है। पर शैतान विश्वासियों को यह बताता है कि तेरे बाहरी कार्यों से पता चलेगा कि तू मजबूत है कि नहीं, तू आराधना कैसे करता है उससे पता चलेगा कि तू सीरियस बिलीवर है कि नहीं। और इसलिए कई बार हम ट्रेडिशन को फॉलो कर बैठते हैं, हाँ ऐसे ये ऐसे आराधना कर, मैं भी ऐसा करूं, और आंखें आंखें बंद कर लूं मैं। प्यारो, कई बार नहीं, हम गलत अनुकरण कर बैठते हैं।
संसार में बहुत सारे लोगों की आस्थाएं अलग-अलग है, पर मैं कहूंगा प्यारो, आत्मा से और सच्चाई से ही प्रभु की आराधना हो सकती है। वो ही सच्ची आस्था कहलाती है और वो सिर्फ कलीसिया के पास है। कलीसिया के जो सच्चे प्रभु के फॉलोअर हैं उनके पास है। संसार में दिखेंगे बहुत सारे लोग फूल नहीं ये सब इधर उधर जाकर, पर सच्ची आस्था इन लोगों के पास है जो आत्मा से और सच्चाई से। वचन ये कहता है आस्था कौन सी सच्ची है? जो आत्मा से और सच्चाई से प्रभु की भक्ति करती, जिनके जीवन में सच्चाई है, झूठ नहीं है, झूठ का नामो निशान नहीं है। दूसरा तीमुथि दो और उन्नीस में लिखा है, जो कोई प्रभु का नाम लेता है वो अधर्म से बचा रहे। क्या लिखा है? अधर्म से बचा रहे, अपने आप को गलत बातों से बचाए रखे, गलत शिक्षाओं से बचाए रखे, गलत सौदों से बचाए रखे, पापों से बचाए रखे। और प्रभु का वचन के अलावा और कुछ नहीं है जो आपको बचाएगा प्यारो। ये लिख कर रख लो। प्रभु ने साफ उस कलीसिया को बता दिया कि तूने मेरे नाम को थामे रखा है। तीसरे अध्याय में ये वचन लिखा है फिलाडेल्फिया की कलीसिया को, देखो क्या लिखा है, तीसरा अध्याय और दसवीं आयत, प्रकाशित वाक्य तीन और दस। ये एक ही कलीसिया थी जिसके लिए परमेश्वर के पास कोई फरियाद नहीं थी। ये एक ही कलीसिया इन सात कलीसियाओं में जिसके पास प्रभु के लिए कोई फरियाद नहीं थी। अदरवाइज दूसरी कलीसियाओं के लिए कहीं ना कहीं अच्छा, अच्छी बातें भी थी उनमें, पर बुरी बातें भी थी। पर ये ऐसी कलीसिया है जिनमें कुछ भी बुरा नहीं था। हालेलुया। सो प्रभु ऐसी कलीसिया चाहता है जिसमें कोई बुराई ना हो, कोई झूठ ना हो। लिखा है तूने मेरे तीन और दस में, तूने मेरे धीरज के वचन को थामा है, इसलिए मैं भी तुझे, तूने थामा है, मैं भी तुझे परीक्षा के उस समय बचा रखूंगा जो पृथ्वी पर रहने वालों के परखने के लिए सारे संसार पर आने वाला है। सारे संसार पर आने वाला है। ये महामारी सारे संसार पर आ गई और तो बहुत सारी महामारी आएगी आने वाले समय में। पर प्रभु कहता है, क्या कहता है? तूने मेरे वचन को थामे रखा है और इसलिए, what is the condition for our security? क्या कंडीशन है, क्या शर्त है? तूने मेरे धीरज के वचन को थामा है, इसलिए मैं भी तुझे परीक्षा के उस समय, मतलब उस संकट के समय तुझे बचा रखूंगा जो पृथ्वी पर रहने वालों को परखने के लिए आने वाला है। सारे संसार पर, सारे संसार पर आने वाला है। कुछ आने वाला है जो परखने वाला है सबको। हालेलुया। अच्छी बात है, परखे जाएंगे। वचन डिवाइड करता है, दो धारी तलवार यूं ही नहीं बोला है वचन को, वो दो हिस्सों में बांट देता है लोगों को, ये आधे इस तरफ आधे इस तरफ, ये मेरे लोग और ये मेरे विरुद्ध वाले लोग।
ये ये सच्चे लोग और ये झूठी भक्ति करने वाले लोग। आज प्रभु का वचन डिवाइड करता है तो हम कौन सी साइड में होंगे? आप, आप बताइए। लिखा है कि अधर्म से बचा रहे, अधर्म से अपने आप को दूर रखता है, अपने आप को परमेश्वर के लिए अवेलेबल रखता है, प्रभु की बातों के लिए अवेलेबल रखता है। वो उनका मकसद सिर्फ प्रभु को प्रसन्न करना होता है, लोगों को खुश करना नहीं होता है। लिखा है कि मैं शीघ्र ही आने वाला हूं, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रख कि कोई तेरा मुकुट छीन न ले। इनको भी साफ बोला कि तुम्हारे लिए मुकुट है, क्योंकि तुम वचन को थामे रखे हो, तुम्हारे लिए मुकुट है, पर कोई छीन ना ले, इसलिए थामे रखो। किस बात को थामे रखो? उसके नाम को और उसके वचन को। ये ही दो चीज पर पकड़ थामे रहने वाले लोग बचेंगे, अदरवाइज डूब जाएंगे। आपको पता हो तो आप पुराने नियम से चेक करोगे ना, नूह बहुत भयंकर जल प्रलय आया, वो और उसका परिवार बच गया, वो नहीं डूबे। उसके बाद आप देखते जाओ तो पतरस भारी तूफान में था नहीं, वो चला पानी पर, वो नहीं डूबा, डूब, डूब रहा था पर प्रभु ने उसको निकाल लिया। प्रभु के चेले तूफान का सामना करते, उनकी नाव नहीं डूबी, उनको बचा लिया परमेश्वर। आप जितनों को भी देखोगे प्यारो, उनमें से हर एक को परमेश्वर ने बचाया। यूना, यूना मछली के पेट में, उसको समुद्र में फेंक दिया तो नहीं डूबा मछली, परमेश्वर ने मछली को तैयार किया कि उसको निगल ले, और वो मछली के पेट में तीन दिन तीन रात रहा, परमेश्वर ने उसको सुरक्षित। पौलुस, उसके बारे में अभी हमने पढ़ा प्रेरितों के काम सत्ताईस में, उसको भी नहीं डूबने दिया, और उसकी जिसने मानी ना उसको भी नहीं डूबने दिया। सभी लोग बच गए प्यारों। पर बचने के लिए जरूरत है something we have to hold on, और वो it is none other than God's word and name of our Lord Jesus. प्रभु यीशु का नाम और उसका वचन, उसको थामे रखना है प्यारो, उसको हृदय में रखिए। ये ना बोले कि my life my rules, my life his rules. बहुत सारे लोग बोलते हैं बिलीव इन योर सेल्फ, बहुत भयंकर झूठ में फंसे ऐसे लोग। बिलीव इन योर सेल्फ नहीं, believe in his name, believe in his promises, क्योंकि उसकी प्रॉमिस आपको बचाएगी। आर्थिक संकट में कौन बचाएगा? पैसा नहीं होगा, धंधा सब ठप होगा, कौन उठाएगा आपको? उसका वचन, क्योंकि उसके वचन को थामने वाले लोग को, को ही प्रभु उठाकर बचा कर रखेगा प्यारो। Don't believe in yourself but believe in God and God's word. अपने स्टेटस को चेंज करिए। ऐसे लोग जो बोलते believe in yourself, don't believe in yourself. प्रभु ने वचन में साफ लिखा है, आप वचन नहीं पढ़ते ऐसे लोग जो ऐसा स्टेटस रखते हैं। साफ लिखा है वचन में, अपनी समझ का सहारा मत लेना। जो लोग अपनी समझ से चलते हैं ना, अक्कल, अक्कलमंद मानते हैं ना, वो लोग डूब जाएंगे।
वो मर जाएंगे ऐसी अवस्थाओं में, खत्म हो जाएंगे, क्योंकि वर्ड वचन है जो आपको ऊपर तैराएगा, वो आपको पानी पर रखेगा, वो आपको डूबने नहीं देगा। यीशु मसीह वचन है प्यारो, यीशु मसीह is the word of God. उसने पतरस को थाम लिया, वर्ड ने उसको खींच निकाला, वर्ड वचन ने उसको डूबने से बचाया। और वचन को तो हम क्या समझते हैं, धूल और मिट्टी खाने का पुस्तक समझते हैं हम, इसको तो पूरा करने का पुस्तक समझते हैं हम। क्या समझते हैं हम वचन को? अरे समझाने वाले लोगों को भी क्या समझते हैं हम? कहते हैं पर कोई समझने को तैयार नहीं, समाज समाज करके बैठ जाते हैं और अपनी मर्जी से चले रहे। परमेश्वर आपके जीवन के लिए अच्छी योजनाएं रखता है, अच्छे पात्र भी रखता है, अच्छा भविष्य भी उसके पास है, पर थामे रहने वाले लोग नहीं है हमारे पास। जो थामे रहेंगे ना वो भविष्य को अच्छा और सुधरा हुआ देखेंगे, अदरवाइज will they will vanish, खत्म हो जाएंगे ऐसे लोग। आपके बिजनेस को बचाएगा तो प्रभु का वचन। आप वचन से इधर उधर जा रहे हो तो आप आशा मत रखना कि सेवकों की प्रार्थना से आप बचो। वचन से अपने आप को इधर उधर मत भटकने दो, साफ अपने आप को स्थिर रखो। प्रभु ने ना बोला है अपने होठों को बुरी बात बोलने से, कीप शट your mouth. अगर अच्छा नहीं बोल सकते तो बुरा भी ना बोले। हकीकत में हमें थामे रखना है, पर जब तक वो थामे नहीं रखेगा ना, वो लूज कर देगा तो हम गिर जाएंगे। बस हम पूरा कर रहे हैं प्रभु का वचन। हेलीकॉप्टर से वो रस्सी डालते बराबर, थाम ली बचने वाले ने उस रस्सी को पकड़ लिया, पर वो रस्सी ऊपर से छूट जाए तो हमारा थामना व्यर्थ, गिरेंगे हम। सो थामना दोनों पक्षों से होता है, एक ऊपर से भी पकड़ेगा और नीचे से भी पकड़ना है। पर हमारे लिए बड़ी और गर्व की बात यह है कि परीक्षा के समय में वो थाम कर रखेगा, और हकीकत में उसने थाम कर रखा है हमें, और इसलिए हमने उसको थाम कर रखा है। ऐसा नहीं कि हमने थाम कर रखा है इसलिए उसने थाम कर रखा है, हकीकत में उसने हमारे हाथ को थाम कर रखा है और इसलिए हमने उसको थाम कर रखा है। प्यारो, गर्व ना करे अपने आप पर कि आप प्रभु की आराधना सच्चाई से करते हो, आप प्रभु के लिए अपने आप को खर्च करते हो, आप प्रभु के लिए अपने आप का सब कुछ त्याग करते हो, बलिदान करते हो, सहन करते हो। गर्व ना करे, ये तो प्रभु ने आपको पकड़ा है ना, इसलिए हो रहा है। हम में तो ऐसी चीजें थी नहीं, हम तो नहीं, हम तो कुछ भी कर बैठते, पर प्रभु ने हमको संभाले रखा है। प्रभु ने, परमेश्वर ने, परमेश्वरी बातों ने हमें पकड़े रखा है। प्यारों, लिखा है कि जिसके हाथ में सात तारे हैं और जिसके हाथ में सात दीपक है, उसने, मतलब सात तारे सात दीपक क्या बताते हैं? उन कलीसियाओं की बात कर रहे हैं प्रभु, और उन कलीसिया के अगुवों की बात कर रहे हैं जो प्रभु के हाथ में है, जिनको होल्ड करके रखा है परमेश्वर ने।
यीशु मसीह कहते हैं पिता के हाथ से तुम्हें कोई छीन नहीं सकता है, उसने थाम कर रखा है इसलिए। सो प्यारो, उसने थाम के रखा है तो हमें भी, हमारा भी फर्ज है कि हम जो वो हमें दे उसको भी थाम कर चले। Hold on to our confession, हमारे विश्वास को थामे रहे, उसका अंगीकार करते रहे। इब्रानियों की पत्री में साफ लिखा है, हम नहीं पढ़ेंगे उसमें से, पर साफ लिखा है कि जो बात परमेश्वर के वचन और प्रतिज्ञा है वो कैसी है पता है? तूफान में उस, उस लंगर के समान है जो जहाज को स्थिर रखता है। तूफान में वो लंगर है प्रभु का वचन और प्रभु की प्रॉमिस, प्रभु के वायदे, जो तूफान में उस जहाज को पकड़े रखते हैं, जहाज को इधर उधर चले जाने नहीं देते। अदर, अदर एंकर ना हो तो क्या होगा पता है? वो लंगर ना हो तो वो जहाज तूफान से और उस हवाओं में बह कर कहीं और चला जाएगा। पर वो लंगर की आज हमें जरूरत है जो तूफान आपको और मुझको स्पेशल टाइम, प्रभु को क्वालिटी टाइम देने की जरूरत है। बैठते कहाँ है, है? बैठने की आदत किसको है प्रभु के चरणों में? रूम बंद करके बैठने की आदत है कभी आपको? फोकस करने की आदत कभी डाली आपने आपके जीवन में? कोई किसी वचन पर चिंतन करने की आदत डाली क्या आपने? अरे प्यारो, आपकी सहायता के लिए परमेश्वर ने अपने वचनों को भेजा है। नियमित रूप से bible study चल रही है, कितने शामिल होते हैं? हम तो शायद पता नहीं हमारे हृदय में क्या छुपा है, क्या दिखाते हैं संडे चर्चिस में बैठकर। अपने आप को प्रभु के आगे अवेलेबल कीजिए, संडे के अलावा बाकी के दिन भी है। मैं ये कहता नहीं हूं हमें व्यूअर्स नहीं चाहिए प्यारो। अगर आप बचना चाहते हो इस संसार में तो प्रभु के वचन को थाम लो, अदरवाइज we will vanish. हमारे लिए कोई चारा नहीं है। और ये अंतिम समय के लिए तो इसके अलावा और कोई चारा है ही नहीं, क्योंकि प्रभु की प्रॉमिस, अगर आप प्रभु को बिलीव करते हो, विश्वास करते हो, तो उसके वचनों को भी विश्वास करना ही पड़ेगा। उन्होंने साफ लिखा है, तूने मेरे धीरज के वचन को थामे रखा है, इसलिए मैं भी तुझे बचाए रखूंगा, जो संसार के, सारे संसार के लोगों को परखने लिए सारे संसार पर आने वाला है। प्रभु हमें समझ शक्ति दे, हमारे सुन, सुनने वाले ज्ञान दे, ताकि हम इन बात को गौर से हमारे हृदय में उतार सके। आइए अपनी आंखों को बंद करते हैं। प्रभु हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर इन बातों के द्वारा जो आज आपने हमारे लिए रखी थी। परमेश्वर प्रभु आपने जो मैसेज हमारी कलीसिया के लिए और हम लोगों के लिए रखा है प्रभु, आपने हमारे सामने रख दिया है प्रभु। प्रभु आने वाला भविष्य कैसा होना चाहिए हमारे हाथ में है प्रभु। अगर हम हम में ही विश्वास करते रहेंगे तो प्रभु शायद हम निष्फल हो सकते हैं, पर अगर हम तेरे वचनों पर चलते रहेंगे, तेरे वचन को माइंड में, तेरे वचन को हमारे हृदय में रखे रहेंगे, तो जरूर हम सफल होंगे। क्योंकि यहोशू को तूने सफलता का रहस्य यही दिया था कि दिन रात उठते बैठते बाहर आते जाते चलते फिरते इन वचनों का तू मनन करते रहना।
तभी तू सफल रहेगा तेरे सब कार्यों में। प्रभु प्रभु हम अगर वो सफल नहीं, सफल रहे तो हमें भी सफल रहना है, हम निष्फल नहीं रह, रह सकते प्रभु। हम तेरे वचनों पर ध्यान करते प्रभु, हम आज मांगते प्रभु, प्रभु हमें और भी हमारे विश्वासी जीवन को लेकर गंभीर बनाइए। संसार में बहुत सारा झूठ चल रहा है, अपने आप को उन झूठ से, उस धोखे से अलग रखने के लिए अनुग्रह कीजिए प्रभु। जो लोग प्रभु गलत गलत बातों में बहक जाते हैं प्रभु, आकर्षित हो जाते हैं, नई नई बातों में बहक जाते हैं प्रभु, आज हम प्रार्थना करते प्रभु, तेरे वचन का आकर्षण प्रभु, तेरे वचन का अट्रैक्शन प्रभु उनमें जागृत कर प्रभु। हमारी कलीसिया में ट्रेडिशन ना हो प्रभु, हमारी कलीसिया में सच्ची आराधना हो प्रभु। प्रभु सिर्फ होठों से मान देने वाले हम बनना नहीं चाहते, क्योंकि तू उनको जांच लेता है प्रभु। तू कलीसिया को जांचता है कि कितने तेरे हैं और कितने तेरे विरुद्ध है परमेश्वर। ओ प्रभु हम, हम माफी मांगते परमेश्वर, तूने साफ उस कलीसिया को लिखा कि तेरा मन फिरा। आप में से कितने लोग हैं जो अपनी चाल को लेकर, अपने टाइम के इन्वेस्टमेंट को लेकर मन फिराना चाहते हैं? कहां पर हमारे मन, हमारा मन लगा हुआ है? कहां पर हम फोकस है? किन बातों पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करते हैं? कौन सी बातें ज्यादा आपको और मुझको, हमको आकर्षित कर रही है? इन दिनों में क्या है जो आपको और मुझको वचन से दूर खींच रहा है? जस्ट चेक इट. क्या है जो आपको और मुझको, हमको, सबको, कलीसिया को वचन से दूर खींच रहा है? क्या कोई ऐसी आदत है? क्या सोशल नेटवर्किंग है? क्या कोई व्यसन है? क्या कोई समाज की या संसार का डर है जो आपको वचन के खिलाफ उकसा रहा है? चलेगा प्रभु माफ कर लेगा, अभी कर लेते, माफी मांग लेंगे। क्या ऐसा कुछ तो नहीं था सेट करके बैठे हैं ना हमारे हृदय में? हम प्रभु को ठट्ठों में ना उड़ाए प्यारों, परमेश्वर की मश्करी ना करे, प्रभु के वचनों की मश्करी ना करे। अरे कल माफी मांग लूंगा, चल जाएगा सब कुछ। कल और आज में बहुत बड़ा फासला है प्यारों, कल और आज में बहुत बड़ा फासला है। परमेश्वर वो, वो फासला कहीं ऐसा ना हो कि वो फासला बड़ा हो जाए और आप हमेशा हमेशा के लिए प्रभु से अलग हो जाओ, कहीं ऐसा ना हो जाए। उस फासले को कम कीजिए प्यारो। जो कल करना है वो आज की करना शुरू कर दे। ऐसा मत सोचिए कि कल रात से मैं कुछ शुरू करूंगा, ये आदत को मैं छोड़ दूंगा। क्या है जो आपको प्रभु और प्रभु के वचनों से, प्रभु के नाम से पीछे खींच रहा है? आपका समय कौन चोरी कर रहा है? कभी आपको वचन नहीं पढ़ा उसको लेकर टेंशन हुआ क्या?
प्रभु को समय नहीं, नहीं दिया उसको लेकर कभी आपको चिंता हुई क्या? अगर चिंता नहीं है तो शायद हम प्रभु को प्रेम नहीं कर रहे प्यार। प्रेम करने वालों के का एक लक्षण होता है कि वो सुबह शाम जिससे वो प्रेम करता है ना, उसके विचार छाए होते हैं। आपके और मेरे जीवन में, हमारे जीवन में कौन से विचार ज्यादा इंटेंस है, ज्यादा ज्यादा तीव्र है? सोचे प्यारो, और मन फिराना चाहते हो तो प्रार्थना कर कीजिए, मुझे माफ कर प्रभु से कहे, मैंने ऐसी बातों में हमारे समय को दिया है कि जो, जो तेरा समय था मैंने उन बातों में मेरा समय दे दिया। प्रभु मुझे क्षमा कर। आपके बचे हुए समय को, फिजूल समय को आपने कहाँ बिताया? माफी मांगे। मेरे फिजूल समय को, मेरे फ्री टाइम को मैंने यूं ही नेटवर्किंग में, सोशल नेटवर्किंग में, लाइक्स बनाने में मैंने ख-, मैंने परमेश्वर व्यर्थ वेस्ट कर दिया। क्यों हम दूसरों की लाइक्स ढूंढ रहे हैं प्यारो? आपकी एक पोस्ट को दो जन लाइक करे या ना करे, प्रभु लाइक करता है कि नहीं वो देखिए। प्रभु आपको लाइक करता है कि नहीं उसको देखिए। आपके कार्यों को, आपके फिजूल के टाइम में खर्च करने वाले उस समय को, उस बिताने वाले समय को प्रभु लाइक करता है कि नहीं वो देखिए। तो हमने प्रभु का वचन और उसका नाम पकड़ा हुआ है, अदरवाइज हम कुछ और पकड़ कर चल रहे हैं प्यारों। या तो आपने, आपको किसी ने पकड़ा हुआ है। प्रभु से कहे, प्रभु मुझे माफ कर, आज मेरा समर्पण मैं तेरे आगे रखता हूं, तेरी बातों को समझने के लिए मुझे ज्ञान से भरा हुआ हृदय दे प्रभु, ताकि मैं जीवन में मेरे सही फैसले कर सकूं, सही चुनाव कर सकूं। मेरी सहायता कर प्रभु। मैं मिटता जाऊं प्रभु, पर तेरा नाम और तेरा काम बढ़ता जाए परमेश्वर। प्रभु मेरा नाम बढ़े ना बढ़े प्रभु, मुझे लोग लाइक करे या ना करे प्रभु, तेरी बातों को लाइक करने वाला मैं बनूं प्रभु। मुझे दुनिया में कुछ नहीं चाहिए प्रभु, तेरे वचन और तेरी प्रसन्नता के सिवा। आज तय करे प्रभु का वचन और उसकी प्रसन्नता को ढूंढे प्यारे। ऐसे ही लोगों को प्रभु बचा लेता है, ऐसे ही लोगों को संकट में से प्रभु बाहर निकाल लेता है, क्योंकि वो अपने परमेश्वर के वचनों को थामे रहते हैं। चाहे विरोध हो, चाहे संकट हो, चाहे मुश्किलें हो, चाहे कमी हो, घटी हो, चाहे मान मिले या अपमान मिले, पर वो वचन पर खरे उतरना ही उनका मकसद होता है।
प्रभु हम प्रार्थना करते हैं हर एक ऐसे जन की जिन्होंने अपने आप को जारी किया है, आपके आगे समर्पित किया है, प्रभु उनके समर्पण को आपकी आत्मा की आग से परमेश्वर आप ग्रहण करें। परमेश्वर आपकी आग उनकी सोच पर उतर आए परमेश्वर, ताकि वे सब कुछ जलकर खाक हो जाए जो आप नहीं चाहते हो कि उनके मन में बसा रहे। ऐसी चीजें खत्म हो जाए परमेश्वर, वो ही रहे जो आप चाहते हो परमेश्वर, ताकि प्रभु इन दिनों में परमेश्वर हम आपको सबसे ज्यादा खुश करें, यह हमारा विषय बने परमेश्वर। हम कैसे आप हमसे प्रसन्न हो, यह हमारा विषय बने परमेश्वर। प्रभु कैसे लोग खुश हो, यह विषय ना बने परमेश्वर। प्रभु हमें गंभीर बनाए प्रभु। प्रभु तेरा आना जब निकट है प्रभु, तूने 2000 साल पहले लिख कर दे दिया कि मैं शीघ्र आने वाला हूं। हम उस वचन से 2000 साल और आगे आ चुके हैं प्रभु, हम और भी 2000 साल करीब आ चुके हैं प्रभु। तेरा आना कभी भी हो सकता है प्रभु। हमें उन बातों को थामे रखना है परमेश्वर जो आपने हमारे लिए रखी है पिता। प्रभु हमें, हमें समझ दीजिए कि कैसे तेरे वचनों को थामे रहे, कैसे आपकी बातों पर हम अटे, अटल बने रहे परमेश्वर, क्योंकि वो ही हमें, हमें, हमें आने वाले समय में प्रभु बचाएगा परमेश्वर। हम प्रार्थना आपके चरणों में इस बात को लेकर रखते हैं। जो लोग बीमार हैं, जो लोग तकलीफ में हैं, हमारी प्रार्थना है परमेश्वर, खास जितने भी लोग बीमार हैं हम उनके लिए दुआ करना चाहते हैं। जितने लोग कुछ ऐसी बीमारी में है जो शायद आपको ऐसा लगता है कि मैं किसी को बता नहीं सकता हूं, अपने सिर पर हाथ रखिए, अपने, अपने छाती पर हाथ रखिए। अगर कोई उलझन ने आपको फंसा कर रखा है, कहीं पर आप उलझ गए हो, आपको पता नहीं चल रहा है कि मैं कैसे इस उलझन में से, इस माया जाल में से बाहर निकलूं, आपको कोई कर्जों के बंधन ने बांध कर रखा है, कौन सी ऐसी बात है जो आपको परमेश्वर से अलग कर रही है, प्रभु आप अपने सिर पर हाथ रखें। कोई बीमारी ने आपको परेशान करके रखा है, आपके उठने बैठने में आपको तकलीफ हो रही है, अपने सिर पर अपना हाथ रखें। हम आपके लिए प्रभु के दास हम मिलकर प्रार्थना करना चाहते हैं। एक हाथ सिर पर रखे और एक हाथ आप स्क्रीन की ओर बढ़ाएं। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. परमेश्वर हम आज प्रार्थना करते हैं, जो अधिकार आपने दिया है बीमारों को चंगा करने का, जो अधिकार आपने दिया है शांति को बोलने का, शालोम को बोलकर आपकी सर्वांगी समृद्धि को लाने का जो अधिकार दिया है, प्रभु यीशु के नाम में उस अधिकार का उपयोग करते हैं। इन हर एक शरीरों के ऊपर, इन हर एक जीवनों के ऊपर, जो, जो मैरिज लाइफ में डिस्टर्बेंस है, जो मैरिज लाइफ में शैतान ने गलत बातें खड़ी करके रखी है, उन सभी के ऊपर, जिनको शायद कोरोना का इंफेक्शन लगा है, जिनको शायद कोई और बीमारी का इंफेक्शन लगा है, आज इन सारे इंफेक्शन के विरोध में आते हैं। यीशु के नाम में We speak life, we speak shalom यीशु के नाम में। हम आज्ञा करते इनके शरीर में से, इनके बॉडी में से यह बीमारी जाती रहे यीशु के नाम में, निकल जाए, निकल जाए यीशु के नाम में। हर एक इन्फेक्शन यीशु के नाम में हट जाए, हर एक लंग इन्फेक्शन यीशु के नाम में मिट जाए यीशु के नाम में। हालेलुया। हर एक जोड़ों का दर्द यीशु के नाम में चला जाए यीशु के नाम में। ओ हालेलुया। री खाबा से खामा सिंगला लाबा सोकोरा। ओ यीशु के नाम में चला जाए वो दर्द। ओ हर एक वो छिपी हुई बीमारी यीशु के नाम में मैं तुझे जाने का आदेश करता हूं। हम यीशु के नाम में तुझे आदेश करते, छिपी हुई बीमारी तू निकल जा उस परिवार में से, दूर हट जा यीशु के नाम में। उस परिवार में जहां झगड़े की आत्मा काम कर रही है, आज यीशु के नाम में, हालेलुया, हालेलुया, यीशु के नाम में झगड़े की आत्मा तो दूर हो यीशु के नाम से। हालेलुया। प्रभु की शांति, शालोम हम ऐसे जीवनों पर हम बोलते हैं आज यीशु के नाम में चंगाई को बोलते हैं, यीशु के नाम में हम आयुष्य को बढ़ाते हैं यीशु के नाम में। हालेलुया। प्रभु उनके जीवनों में नए सालों को जोड़ दे परमेश्वर, यीशु के नाम में हमारी प्रार्थना है परमेश्वर। ओ भर, भय की आत्मा, डर की आत्मा यीशु के नाम में ऐसे ऐसे लोगों का कब्जा छोड़कर चली जाए यीशु के नाम में। यीशु का नाम सर्वोच्च नाम है, वो ही नाम है जो तूफानों में हमें खड़ा रखता है, वही नाम हमारे लिए चट्टान है, वही नाम हमारा आसरा है। और उसी यीशु के नाम में जिसने कोड़े खाकर हमारी, हमारा छुटकारा ले लिया है, यीशु के नाम में हम छुटकारा बोलते हैं। हर एक डर की आत्मा के ऊपर हम यीशु के नाम में छुटकारा बोलते हैं। जिनके बिजनेस डामाडोल परिस्थिति में है, आज हम यीशु के नाम में वहां पर उन्नति को बोलते हैं। यीशु के नाम में हम उन्नति को बोलते हैं, हम प्रॉस्पेरिटी को बोलते हैं यीशु के नाम में। हालेलुया। ओ प्रभु, कर्जों के बंधन यीशु के नाम में टूट जाए, टूट जाए। We break it all in Jesus name. यीशु के नाम में तोड़ते हैं। प्रभु आपकी शांति इनके जीवन में बने परमेश्वर, इनकी मैरिज लाइफ में सारा डिस्टर्बेंस दूर हो जाए प्रभु। वो सारे हस्बैंड वाइफ और वो सारे पारिवारिक लोग, माँ बेटे, सभी लोग, भाई भाई बहन बहनों के बीच में कहीं पर मन मोटाव है, यीशु के नाम में हम उसको छोड़ते हैं यीशु के नाम में। ओ कोई, कोई वाइफ हस्बैंड से अलग रहती है, यीशु के नाम में ऐसे लोगों को हम जोड़ते हैं फिर से यीशु के नाम में। हालेलुया। अगर कोई है ऐसा कि जो अपने हस्बैंड से दूर रहता है, या तो कोई हस्बैंड है जो अपनी वाइफ से दूर भाग रहा है, यीशु के नाम में उन सारे डिस्टेंस को मैं खत्म करता हूं यीशु के सामर्थ्य नाम में। हालेलुया। प्रभु के उस अभिषेक में ऐसी बातों को मैं तोड़ता हूं प्रभु यीशु के नाम में। ओ हालेलुया। प्रभु चाहता है कि आप दोनों एक दूसरे को प्रेम करते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताए। आप लोगों के लिए नहीं, आपको पति पत्नी प्रभु ने आपको एक दूसरे के लिए बनाया है।
आपको एक दूसरे के लिए बनाया है। आप हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे का भला सोचे, हस्बैंड और वाइफ पति पत्नी एक दूसरे का भला सोचे, एक दूसरे के फॉल्ट ना ढूंढे, भलाई सोचे। प्रभु यीशु साफ बोल रहा है, प्रभु यीशु साफ बोल रहा है कि आप एक दूसरे की भलाई सोचे। प्रभु आपको आपकी मैरिज लाइफ को बढ़ाना चाहता है, आशीषित करना चाहता है। जो अलग है वो अलग ना रहे पर साथ में हो जाए यीशु के नाम में। हालेलुया। प्रभु यीशु के नाम में साथ रहे। ओ प्रभु, हम मांगते हैं परमेश्वर आपकी शांति हर एक परिवार में हमारी कलीसिया में बनी रहे। और विशेष प्रभु आपके आने वाले ऐसे समयों में परमेश्वर आपके वचन और आपके नाम को थामने वाली हमारी कलीसिया बने, लोगों को खुश करने वाली नहीं पर प्रभु तुझे खुश करने वाली हमारी कलीसिया बने। प्रभु ये प्रार्थना आज हम आपके चरणों में लाते हैं, इसे कबूल कुछ कीजिए यीशु मसीह के नाम में, आमीन, आमीन। आइए प्रभु की सिखाई हुई प्रार्थना साथ मिलकर बोलते हैं। आકાશમાંના અમારા બાપ, તારું નામ પવિત્ર બનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ આકાશમાં તેમ પૃથ્વી ઉપર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાય. દિવસની અમારી રોટી આજ અમને આપો. જેમ અમે અમારા અપરાધીઓને માફ કર્યા છે તેમ તમે અમારા અપરાધ અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષણમાં ન લાવો પણ ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો, કેમ કે રાજ્ય તથા પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે. આમેન. अब उस महान पिता परमेश्वर का प्रेम, यीशु मसीह का अनुग्रह और पवित्र आत्मा के साथ सामर्थ और सहभागिता और संगति आज से लेकर हमेशा तक कलीसिया के हर एक सदस्यों के साथ और प्रभु के नाम को थाम कर उस पर विश्वास बनाए रखने वाले हर एक लोगों के साथ हमेशा हमेशा के लिए बनी रहे। आमीन।